आज हम सुनेंगे मीठे बाबा के एक अगस्त 2020 के महावाक्य तो अगस्त महिना विशेश तेवहारों का महिना शुर्वात ही राखी रक्षा बंधन से फिर अपने जन्माश्टमी का तेवहार और इसी बागस्त महिने में अपनी आधर्निय प्रकाश मणी दादी जी का भी स्मृति का महिना होता है तब पूरे महास हम दादी जी की प्रेलनाओं को भी अपने जीवन में शिक्षाओं को अपने जीवन में धारण करते हुए स्वयम को ऐसे अव्यक्त स्वरूब बनाना अपनी स्थिती को फरिष्टा स्वरूब बनाने का भी संकल्प करते पवित्रतास की सूचक राखी भी बांधते और नई सत्युगी दुनिया के मिचनु बच्चे राजकुमार शेकरशन का भी आवाहन करते तो हर दिन बाबा के बच्चों के लिए कुछ न कुछ नई प्रेर्णाएं लेकर आता है इसलिए बाबा के एक-एक महावाक के भी हमें ऐसी स्वरूब दुनिया में चलने की प्रेर्णा देते हैं ऐसे अपने बढ़ों जैसा संपुर्ण बनने की प्रेर्णा देते तो सब की ध्यान से सुनेंगे बीठे बाबा के आज के महावाट के प्यारे बाबा ने कहा बीठे बच्चे तुम्हें पढ़ाई से अपनी करमाती तवस्था बनानी है साथ-साथ पतित से पावन बनाने का रास्ता भी बताना है रूहानी सर्विस करनी है रूहानी मना आत्माओं की सर्विस आत्मिक उन्नती की सेवा कैसे हम शिवाबा का ज्यान सभी आत्माओं तक पहुँचाएं उन्हें दे तो ये सेवा हम बच्चों को करनी प्रश्न है कौन सा मंत्र याद रखो तो पाप कर्मों से बच जाएंगे उत्तर है बाप ने मंत्र दिया है here no evil see no evil तो ऐसे तो गाधी जी के तीन बंदर दिखाते लेकिन बाबा ने कहा ये हम बच्चों को follow करना है बुरा मत देखो बुरा मत सुनो बुरा मत बोलो बुरा मत करो और बुरा मत सोचो पाँच बाते हैं बाबा की है न यही मंत्र याद रखो तुम्हें अपनी कर्मिंद्रियों से कोई पाप नहीं करना है कल युग में सबसे पाप कर्म ही होते हैं इसलिए बाबा ये युपती बताते हैं पवित्रता का गुण धारण करो यही नमबर वन गुण है ओम शांती बाबा ने पूछा बच्चे किसके सामने बैठे हैं बुद्धी में जरूर चलता होगा कि हम पतित पावन सर्व के सदगती दाता अपने बेहत के बाप के सामने बैठे हैं भल प्रम्हा के तन में हैं तो भी याद उनको करना है अले बाबा सामने भी आए अव्यक्त स्वरूप में दादी के तन में ब्रम्हा बाबा के तन में लेकिन बाबा कहते हैं याद करो परमधाम में मनुष्य कोई सर्व की सदगती नहीं कर सकते सर्व का सदगती दाता एक निराकार परमपिता शिव परमात्मा मनुष्य को पतित पावन नहीं कहा जाता बच्चों को अपने को आत्मा समझना पड़ी हम सब आत्माओं का बाप वह है वह बाप हमको स्वर्ग का मालिक बना रहे हैं यह बच्चों को जानना चाहिए और फिर खुशी भी होनी चाहिए यह भी बच्चे जाते हैं हम नर्क वासी से स्वर्ग वासी बन रहे हैं बहुत सहज रास्ता मिल रहा है सिर्फ याद करना है और अपने में दैवी गुण धारन करनी हैं बाबा क्या कह रहे हैं सबसे बड़ा काम अपने अंदर दैवी गुण की हमें धारना करनी तो जितनी अच्छी धारना करते जाएंगे उतना शक्ती मिलती जाएगी तो अपनी जाच रखनी है नारद का मिसाल भी है ये सब द्रश्टान्त ग्यान के सागर बाप ने ही दिये हैं द्रश्टान्त बने एक्जाम्पल उदहरन देते हैं तो जो भी सन्यासी आदि द्रश्टान्त देते हैं वह सब बाप के दिये हुए हैं भक्ति मार्ग में सिर्फ गाते रहते कच्छुए का, सर्प का, भ्रमरी का द्रश्टान्त देंगे, तो आप सभी इसको होमबर करिएगा, बाबा ने कच्छुए का क्या द्रश्टान्त दिया, हमारे जीवन से क्या उसका रिलेशन है, तो आज ये सभ्यान से सुनेंगे, और आप खुद होमबर करिएगा, और जिसको नहीं समझ में आएगा, तो फिर कल हम इसका एंसर देंगे, कि कच्छुए का बाबा ने क्या एक्जाम्पिल दिया, सर्प का, भ्रमरी का, परन्त खुद कुछ भी नहीं कर सकते हैं, खाली बहत्मा लोग साधु लोग, केवल उसका एक्जाम्पिल देंगे, और बाबा ने तो प्रैक्टिकल करके दिखाया, बाब के दिये हुए द्रश्टांत भक्ती मार्ग में फिर रिपीट करते हैं, भक्ती मार्ग है ही पास्ट का, इस समय जो प्रैक्टिकल होता है, उसका फिर गायन होता है, भल देवताओं का जन्म दिन, अथ्वभगवान का जन्म दिन मनाते हैं, परंतु जानते कुछ भी नहीं है, अभी तुम समझते जाते हो, बाब से शिक्षा लेकर पतित से पावन भी बनते हो, और पतितों को पावन बनने का रास्ता भी बताते हो, यह है रुहानी, मुख्य रुहानी सर्विस, बा आत्मा हो। आत्मा का भी किसको पता नहीं है। आत्मा तो अभिनाशी है। जब समय होता है आत्मा शरीर में प्रवेश करती है तो अपने को घड़ी घड़ी आत्मा समझना है। हमात्माओं का बाप परमपिता परमात्मा है परम टीचर भी है यह भी हर दम बच्चों को याद रहना चाहिए कि हमात्माओं का बाप परमपिता परमात्मा है वो परमशिक्षक भी है यह भूलना नहीं चाहिए तुम बच्चे जानते हो अब वापस जाना है विनाश सामने खड़ा है सत्युग में दैवी परिवार बहुत छोटा होता है और कल्युग में कितने धेर मनुश्य हैं अनेक धर्म अनेक मते हैं सत्युग में यह कुछ भी होता नहीं सत्युग में बच्चों को सारा दिन बुद्धी में ये बाते लानी चाहिए यह पढ़ाई है ना उस पढ़ाई में तो कितने किताबादी होते हैं हर एक कलास में नए-नए किताब खरीद करने पढ़ते हैं और यहां तो कोई भी किताब वशास्त्रवादी की बात नहीं है इसमें तो एक ही बात एक ही पढ़ाई है यहां जब ब्रिटिश गवर्नमेंट थी राजाओं का राज्य था तो स्टेम पे भी राजा रानी के सिवाए और कोई का फोटो नहीं डालते थी और आजकल तो देख भकतादी जो भी होकर गए उनकी भी स्टेम बनाते रहते हैं इन लक्षमी नारण का राज्य होगा तो चित्र भी एक ही महराजा महरानी का होगा ऐसे नहीं जो पास्ट देवताएं होकर गए उनके चित्र मिट गए हैं नहीं पुराने ते पुराने देवताओं का चित्र ब बहुत प्यार है ये सब बाते तुम बच्चे धारण कर रहे हो और उनको रास्ता बताने ये है बिलकुल नई पढ़ाई तुमने ही ये सुनी थी और पद पाया था और कोई नहीं जानते तुमको राजयोग परमपिता परमात्मा सिखला रहे हैं महा भारत लड़ाई भी मशूर है क्या होता है सो तो आगे चल देखेंगे कोई क्या कहते कोई क्या कहते दिन प्रति दिन मनुष्यों को टच होता जाता है कहते भी है वर्ड वार लगेगी अभी तो देखो कौनसी वर्ड वार लगी ये पूरे विश्व में ऐसा वाइरस जो आत्मा को भी पांच वी कारो रूपी वाइरस देखो नुकसान पहुचा रहा है दिखाई नहीं देता कितना सुक्षम है और शरीर को भी वाइरस नुकसान दे रहा है वो भी दिखाई नहीं देता है तो यह तो विचेत्र लड़ाई है ना इससे तो कोई इसका कोई काट भ परम्रक्षक, परम्शिक्षक, शिवाबा की छत्रचाया और हम बच्चे सोभागिशाली हैं कि हमको ऐसा प्यारा बाबा मिला, उसका परीचे मिला, उसके हमारा संबंद है, उस रोप से हम उसको याद करते हैं. तो दिन प्रति दिन मनुष्यों को टच होता रहता है, है न? कहते भी वर्डवार लग जाएगी, उससे पहले तुम बच्चों को अपनी पढ़ाई से करमाती तवस्था को प्राप्त करना है, बाकी असुरों और देवताओं की कोई लड़ाई नहीं होती है, इस समय तुम रा कर देवी संप्रदाओं बनते हो, इसलिए इस जन्म में देवी गुण धारण कर रहे हो, नमबर वन देवी गुण है पवित्रता का, तुम इस शरीर द्वारा कितने पाप करते आए हो, आत्मा को ही कहा जाता है पाप आत्मा, आत्मा इन करमेंद्रियों से कितने पाप करती रहती है तो बाबा कहा रहे अब here no evil, बुरा मत सुनो, किसको कहा जाता है आत्मा को, आत्मा ही कान से सुनती है तो बाबा कहते बुरा मत सुनो, बुरा सुनेंगे नहीं तो बुरा करेंगे नहीं, गुस्सा भी नहीं आए, कहते हैं अपनी कान से सुना था, यह गलत बात है, है तो बाबा कहते हैं नहीं सुनना है बाप ने तुम बच्चों को इस्मृति दिलाई है कि तुम आदी सनातन देवी देवता धर्म वाले थे चक्र खाकर आए अब फिर वही तुमको बनना है यह मीठी इस्मृति आने से पवित्र बनने की हिम्मत आती है तुमारी बुद्धी में है हमने कैसे 84 जन्मों का पार्ट बचाया है पहले पहले हम यह थे यह कहानी है न तो बुद्धी में आना चाहिए बाबा करें इसा बाते बुद्धी में आनी चाहिए पांच हजार वर्ष पहले हम सो देवता थे हम आत्मा मूल वतन की रहने वाली है आगे यह जरा भी ख्याल नहीं था हम आत्माओं का वह घर है वहां से हम आते हैं पालट बचाने सूर्य वंशी चंद्र वंशी फिर वैश्य वंशी फिर शूद्र वंशी बने अभी तुम ब्रह्मा की संतान ब्रामण वंशी हो तुम इश काश्वर बैठ कर तुमको शिग्षा देते हैं यह सुप्रीम बाप सुप्रीम टीचर सुप्रीम गुरू भी है हम उनकी मतसे सब मनुश्यों को श्रिष्ट बनाती हैं बाबा कहले मुक्ती जीवन मुक्ती दोनों श्रिष्ट हैं हम अपने घर जाएंगे फिर पवित्रात्माः आकर राज्य करेंगे चक्र है न इसको कहा जाता है स्वदर्शन चक्र माना स्वयम का दर्शन करना यह ज्यान की बात है बाप कहते हैं तुम्हारा ये स्वदशन चक्र रुकना नहीं चाहिए, जैसे पंखा चलता है न तो शरीर को ठंड़क मिलती है, तो ऐसे ये आत्मा के चक्र का ये पंखा चलता रहे, तो आत्मा को शांती, शीतलता मिलती रहे, नकोध आएगा, ना इर्शा नफरत आएगी, याद रहेगा, हम देवी देवता कुल की आत्माएं हैं, हमें फिर वहीं चलना है, ऐसा बनना है, तो बाबा कहते हैं, ये स्वदर्शन चक्र तुम्हारा रुखना नहीं चाहिए, फिरते रहने से विकर्म बिनाश हो जाएंगे, जैसे शास्रम दिखाते न, वो चक्र चलता था गोल-गोल, तो असरों का गला कटता जाता था, बाबा कहते ही, तुम्हारा चक्र फिरता रहेगा, तो तुम्हारे विकर्म बिनाश होते जाएंगे, तो पाप जब मिट जाएंगे बाबा केते हैं जब इस चक्र फिरता रहेगा तो तुम रामण पर भी जीत पालेंगे पाप मिट जाएंगे अब इसम्रती आई है सिमरण करने के लिए ऐसे नहीं माला बैठ के सिमरण करनी है आत्मा में अंदर ज्यान है जो तुम बच्चों को और भाई बहनों को समझाना है बच्चे भी मददगार तो बनेंगे ना तुम बच्चों को ही स्वदर्शन चक्रधारी बनाता हूँ यह ज्यान मेरे में है इसलिए मुझे ज्यान का सागर मनुष्य स्रष्टी का बीज रूप कहती है उनको बागवान कहा जाता है देवी देवता धर्म का बीज शिव बाबा नहीं लगाया है अभी तुम देवी देवता बन रहे हो यह सारा दिन सिमरन करते रहो तो भी तुमारा बहुत कल्यान है बाबा कहरे देवी गुण भी धारन करने है पवित्र भी बनना है इस्तरी पुरुष दोनों इखटे रहते पवित्र बनते हो ऐसा धर्म तो होता नहीं है निवरत्ती मार्ग वाले तो वह सिर्फ पुरुष बनते हैं कहते हैं न इस्तरी पुरुष दोनों इखटे पवित्र रह नहीं सकते मुश्किल है लेकिन बाबा ने देखो यह ऐसा इतना उंचा ग्यान दिया तो आज लाखो बच्चे बाबा के धर ग्रहस्त में रहते और वित्र रहते हैं देखो सत्युग में थे न ऐसे लक्ष्मी नाराण की महिमा भी गाते हैं अभी तुम बच्चे जानते हो बाबा हमको शुद्र से ब्रामण बनाए फिर देवता बनाते हैं हम ही पुज्य से पुजारी बनेंगे फिर जब आम मार्ग में जाएंगे तो शिव का मंदिर बनाए पूजा करेंगे तुम बच्चों को अपने 84 जन्मों का ज्यान है बाब ही कहते हैं तुम अपने जन्मों को नहीं जानते हो मैं बताता हूँ ऐसे और कोई मनुष्य कहना सके तुमको अब बाब स्वधर्शन चक्रधारी बनाते हैं तुम आत्मा पवित्र बन रही हो शरीर तो यहां पवित्र बनना सके आत्मा पवित्र बन जाती है तो फिर अब पवित्र शरीर को छोड़ना पड़ता है सब आत्माओं को पवित्र होकर जाना है बाबा केरे पवित्र दुनिया अब इस्थापन हो रही है और बाकी सब स्वीट होम में चले जाएंगे ये याद रहना चाहिए बाप की याद के साथ साथ घर की भी याद जरूर चाहिए क्योंकि अब वापस घर जाना है घर में ही बाप को याद करना है तो न गुद्धी कहां रखे घर में रखना घर में चैन आती है न कहते हैं अपने घर में सुकोन है कहीं भी भूम फिर आओ कितना भी लोग सम्मान करें कितनी खातिरदारी करें फिर भी कहेंगे चैन अपने घर में है भल तुम जानते हो बाबा इस तन में आकर हमको सुना रहे हैं परन्त गुद्धी परमधाम स्वीट होम से तूटनी नहीं चाहिए टीचर घर छोड़कर आते हैं तुमको पढ़ाने पढ़ा कर फिर बहुत दूर चले जाते हैं सेकर्ण में कहां भी जा सकते हैं शिवाबर टीचर देखो अपना घर परमधाम छोड़के नीचे आते हैं वे पढ़ाने आत्मा कितनी छोटी बिंदी है बंडर खाना चाहिए बाप ने आत्मा का भी ग्यान दिया है यह भी तुम बच्चे जानते हो स्वर्ग में कोई गंदी चीज होती नहीं जिसमें हाथ, पाँ अथवा कपड़े आदी मैले हो ऐसा वह होते ही नहीं कोई गंदगी देवताओं की कैसी सुन्दर पहरवाईस है कितने फर्स क्लास कपड़े होंगे धोने की भी दरकार नहीं इनको देख कर किती खुशी होनी चाहिए तो ऐसे फर्स क्लास होते थे धूल मिटी कही होती नहीं थी और दिन बर में किती बार तो कपड़े ही चेंज होते थे उनके आत्मा जानती है भविशे 21 जन्म हम यह बनेंगे बस देखते रहना चाहिए यह चित्र सब के पास होना चाहिए इसमें बड़ी खुशी चाहिए हमको बाबा यह बनाते है ऐसे बाबा के हम बच्चे फिर रोते क्यों है बाबा क्या कह रहे आश्यरी लगता है रोते हैं बच्चे वंडर लगता है हमको कोई फिकर थोड़ी होनी चाहिए देवताओं के मंदिर में जाकर महिमा गाते हैं सरवगुण संपन सोलाकला संपूर्ण संपूर्ण निर्विकारी क्या क्या कहते हैं देखो अब शास्त्रों में किसने लिखा कहेंगे व्यास ने लिखा ये कोई नए नए भी बनाते रहते हैं ऐसे भी बहुत हैं जो उसमें अडिशन करते रहते ग्रन्थागी बहुत छोटा था हाथ से लिखा हुआ था अभी तो कितना बड़ा बना दिया है जरूर अडिशन किया होगा पहले कोई प्रिंटिंग मशीन तो होती नहीं थी तो हाथ से लिखा हो कितना होता था चोटा सा तो बाबा करे अब गुरुनानक तो आते ही है धर्म की स्थापना करने ज्यान देने वाला तो केवल एक ही है क्राइस्ट भी आते हैं सिर्फ धर्म की स्थापना करने के लिए जब सब आ जाते हैं फिर तो वापस जाएंगे ना घर भेजने वाला कौन है क्या क्राइस्ट नहीं वाबा करे वा तो भिन भिन नाम रूप से तमो प्रधान अवस्था में अभी आतमा तो देखो लुँवी दूसरा कोई शरी ले लिया होगा और अभी भी आतमा भी देखो तमो प्रधान बन गई सतो रजू तमो में आते हैं न इस समय सब तमो प्रधान है सब की जड़-जड़ी भूत अवस्था है उनर जनम लेते इस समय सब धरम वाले आकर तमोप्रधान बने हैं अब सब को वापस जाना जरूर है फिर से चक्र फिरना चाहिए पहले पहले नया धर्म चाहिए जो सत्युग में था बाप ही आकर आदी सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना करते हैं फिर विनाश भी होना है सत्युग में एक ही धर्म होगा ये स्मृति आती है न सारा चक्र स्मृति में लाना है अभी हम 84 का चक्र पूरा कर वापस घर जाएंगे तुम बोलते चलते स्वधर्शन चक्रधारी हो बाबा क्या कहरे चलते फिरते बुद्धी में स्वयम का दर्शन करते रहो ये चक्र फिर आते रहो वो फिर कहते क्रश्न को स्वधर्शन चक्र था उसने उनसे सबको मारा आकासुर बकासुर आदिके चित्र दिखाए है अरंतु बाबा क्या कहते है ऐसी कोई बात है नहीं तुम बच्चों को अभी स्वदर्शन चक्रधारी बन कर रहना है क्योंकि स्वदर्शन चक्र से तुम्हारे पाप कटते है आसुरी पना खतम होता है देवताओं और असुरों की लड़ाई तो हो न सके असुर है कल युग में और देवताओं है सत युग में बीच में है संगम युग शास्त्र है ही भक्ती मार के ग्यान का नाम निशान नहीं ग्यान सागर एक ही बाप है सब के लिए सिवाए बाप के कोई भी आत्मा पवित्रबन वापस जा नहीं सकती यह ना, के वले बाबा ही है जो पवित्र बनाते हैं, पार्ट जरूर बजाना है, तो अब अपने 84 के चक्र को भी याद करना है, हम अभी सत्युगी नए जन्म में जाते हैं, ऐसा जन्म फिर कभी नहीं मिलता है, शिव बाबा फिर ब्रम्हा बाबा, लोकिक, पारलोकिक और य समय की ही बात है, इनको अलोकिक कहा जाता है, तुम बच्चे उस यो बाबा को सिमरण करते हो, ब्रम्हा को नहीं, भल ब्रम्हा के मंदिर में जाकर पूजा करते हैं, वो अभी तब बूजते हैं, जब सुक्षम वतन में सम्पूर्ण अभ्यक्त मूरत है, ना, ब्रह्म्हा बाबा जब साकार में थे तो उस स्वरुप की पूजा नहीं, बाबा करे जो भी मंदिर भी एक बना भी है, तो भी कपका जब अव्यक्त स्वरुप संपून बन गए, ये शरीर धारी पूजा के लायक नहीं है, क्योंकि शरीर पांश्तत्तों से बना, वो भी विकारी हो गया, देखो सब पांश्तत भी इंप्योर है, ये तो मनुष्य है न, मनुष्य की पूजा नहीं होती, ब्रह्मा को दाड़ी दिखाते हैं, तो मालूम पड़े कि यहां का है, बाकि देवताओं को दाड़ी आदिर नहीं होती है, किसी भी देवी देवता को देखो बुजुर्ग नहीं दिखाया दाड़ी मुझ है, तो ये कलियुक के निशानी है, ये सब बाते बच्चो को समझा दी हैं, तुमारा नाम बाला है, बाला मने फेमस है, इसलिए तुमारा मंदिर भी बना हुआ है, सोम नात का मंदिर कितना उचते उच है, सोम रस पिलाया, फिर क्या हुआ? फिर यहां भी दिलवाडा मंदिर देखो मंदिर हु बहु यादगार बना हुआ है नीचे तुम तपस्या कर रहे हो उपर में स्वर्ग है मनुष्य समझते स्वर्ग कहां उपर में है देवताओं मंदिरों में भी देखो नीचे स्वर्ग कैसे बनाए तो उपर छट में बना दिया बाकी बनाने वाले कोई समझते नहीं है बड़े-बड़े करोड़ पती है उन्हों को ये समझाना है तुमको अभी ज्यान मिला है तो तुम बहुतों को दे सकते हो ज्यान की बाते जो मिली है सुन रहे हैं वो बावा करे सबको बारते रहो अच्छा मीठे मीठे सिकी लधे बच्छों प्रति मात पिता बाब दादा का याद प्यार और गुद मॉर्निंग रूहानी बाब की रूहानी बच्छों को नमस्ते हम रूहानी बच्छों की मात पिता बाब दादा को याद प्य नमस्ते और गुट मार्निंग शुक्रिया बाबा शुक्रिया बेहद दिल से बाबा का शुक्रिया आज धारना के लिए मुख्य सार है फर्स्ट पॉइंट है अंदर से आशुरी पने को समाप्त करने के लिए चलते फिरते स्वधर्शन चक्रधारी होकर रहना है सारा चक्र इस्म्रती में लाना है सेकेंड पॉइंट है बाब की याद के साथ साथ बुध्धी परमधाम घर में भी लगी रहे पाता पिता बच्चों के घर पहुंच भी जाते वहां बेटी के पास असुराल कईगे हम आ गए बेटा है तो भी बेटी कहाvisor उपना घर याद आता है भलेश्य बाबा परम्धाम से नीचे आ गया लेकिन बाबा कहते तुम्हें अपनी बुद्धी परम्धाम में रखनी है बाप ने जो इस्मृतियां दिलाई है उनका सिम्रण कर अपना कल्यान करना है और आज का वर्दान है संपूर्ण आहुति द्वारा परिवर्तन समारोह मनाने वाले द्रण संकल्प धारी भव जैसे कहावत है धरत पर ये धरम न छोड़िये तो कोई भी सरकमिस्टान सा जाए माया के महावीर रूप सामने आ जाएं लेकिन धारणाएं न छूटे संकल्प द्वारा त्याग की हुई बेकार वस्वे संकल्प में भी स्विकार न हो जैसे कहते हैं न दान दी हुई चीज कभी वापस नहीं ली जाती है तो हमने संकल्प कर लिया अंदर के हमें अशुद भोजन नहीं खाना है हमने संकल्प कर लिया हमने बुरा नहीं सोचना है तो संकल्प में भी उन्हें वापस नहीं लेना है सदा अपने श्रेष्ट स्वामान, श्रेष्ट स्म्रती और श्रेष्ट जीवन के समर्थी स्वरूद्वारा श्रेष्ट पार्ट धारी बन, श्रेष्ट ताका खेल करते रहो कमजोरियों के सब खेल समाप्त हो जाए जब ऐसी संपूर्ण आहुति का संकल्प द्रण होगा तब परिवर्तन समारोह होगा इस समारोह की डेट अब संगठित रूप में निश्चित करो है ना कौन सी हमें संपन बनना संपूर्ण बनना बाबा करे कौन सी डेट रखेंगे अब खुद बच्चे संगठित रूप में निश्चित करो तो ये द्रड संकल्प करना तो आज का स्वमान भी याद रखेंगे मैं आत्मा द्रड संकल्प धारी हूँ जहां द्रडता होती है वहां सफलता है और आज का स्लोगन है रियल डाइमंड बनकर अपने वाइब्रेशन की चमक विश्व में फैलाओ रियल डाइमंड बनकर अपने वाइब्रेशन की चमक विश्व में फैलाओ अच्छा ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती